नमस्कार, truth of astro life YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के वीडियो में बात करेंगे विपरीत राजयोग के बारे में। विपरीत राजयोग क्या है, जन्म कुंडली में विपरीत राजयोग को देखते कैसे हैं। जैसा कि नाम से ही समझ में आता है कि विपरीत परिस्थिति में जहां राजयोग का निर्माण हो उसे विपरीत राजयोग कहते हैं। जन्म कुंडली के तीन भाव, छठा भाव, आठवां भाव और बारहवां भाव, ये तीन भाव सबसे अशुभ भाव कहे गए हैं और विपरीत राजयोग का निर्माण इन्हीं तीनों भावों से होता है। प्रायः शुभ भाव के स्वामी से शुभ योग का और अशुभ भाव के स्वामी से अशुभ योग का निर्माण होता है, लेकिन विपरीत राजयोग में अशुभ भाव से शुभ योग का निर्माण होने से इसका नाम विपरीत राजयोग कहा गया है। बृहत पराशर होरा शास्त्र में कहा गया है कि खष्टा अष्टम व्ययाधीशा नीचस्था रिपुवेस्तगा उच्चादिगो विलग्नेश लग्नम पश्येतु राज्यदा। जन्म कुंडली के छठे, आठवें और बारहवें भाव के स्वामी परस्पर भाव परिवर्तन कर रहे हो। भाव परिवर्तन का अर्थ हुआ कि छठा भाव का स्वामी आठवें भाव में, आठवां भाव का स्वामी छठे भाव में, छठा भाव का स्वामी बारहवें भाव में, बारहवां भाव का स्वामी छठे भाव में। इस तरह से दोनों ही आपस में भाव परिवर्तन कर रहे हो। या नीच राशि में हो, शत्रु क्षेत्र में हो या अस्त हो, अर्थात छः आठ बारह के स्वामी सर्वथा निर्बल हो तो विपरीत राजयोग का निर्माण होता है। इसके साथ ही उच्चादिगो विलग्ने स लग्नम पश्येतु राज्यदा, लग्न को भी अवश्य देखें। लग्न के स्वामी उच्च के हो, मूल त्रिकोण में हो या स्वक्षेत्रीय हो, और लग्न को देखे या लग्न में स्थित हो तो यह राजयोग का मान्य होता है। विपरीत राजयोग तीन प्रकार के कहे गए हैं, हर्ष, सरल और विमल। छठा भाव का स्वामी आठवें या बारहवें भाव में हो तो हर्ष नामक विपरीत राजयोग का निर्माण होता है। अष्टम भाव का स्वामी छठे या बारहवें भाव में स्थित हो तो सरल नामक विपरीत राजयोग का निर्माण होता है। वहीं बारहवें भाव का स्वामी छठे या आठवें भाव में हो तो विमल नाम के विपरीत राजयोग का निर्माण होता है।
इसके साथ ही ग्रह त्रिकोण के स्वामी होकर, यानी लग्न, पंचम और नवम का स्वामी होकर, साथ ही छः आठ बारह का भी स्वामी हो तो उस ग्रह से विपरीत राजयोग का निर्माण नहीं होता है। जैसे मेष लग्न में मंगल लग्न और अष्टम भाव का स्वामी होता है तो मंगल से विपरीत राजयोग का निर्माण नहीं होगा। कुंभ लग्न में शनि लग्न और द्वादश भाव का स्वामी हुआ तो शनि से विपरीत राजयोग का निर्माण नहीं होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।